खबरां दे बुलेटें दे स्पांसर्व ने रियानेटेर गुर्ज देंदर सिंग रन दावा हर तरह दी प्राफ़टी खरीदन दे वेच जनली तुसी कॉल कर सकदेू सासरे काल तुसी मेखरायो पंजाब मेल यूएसे टीवी मैहा संजीव यश खनना खबरां दे बुलेटं दे विट स्वागत सब तो पहला चोण वियां खबरां टॉनल्ड ट्रम्प होंगे अमरीका दे संताली में रास्टर पती पार्ती हवाई अड़ियां ते सिख मुलाजम नई पैंट सकंड गे किरपान सरकारी हुकमा मगरों वड़ा विवाद पंजाब दी स्यासत विच वड़ा तमाका बी-एस-पी ने पार्टी परदान गड़ी नू कड़िया बाहर खेड़ां वतन पंजाब दीयां दोरान मैदान विच गई एथलीट दी जान लॉरेंस दे ना ते सल्मान नू तमकी देन वाला गिरफतार डिबरुगड जेल विच बंद एमपी अमरित पाल सिंग नाल जुड़ी वड़ी खबर हुन खबरां विस्थार दे विच अमरीकादियां राष्टरपती चोणा विच डॉनल्ड ट्रॉम्प ने जित हासिल कर लई है हुन ओप अमरीकादे संताली में राष्टरपती वज्जों सौ चुकन गे अते जन्वरी दोहजार पच्ची विच अमरीकादी सत्ता संबाल लण गे ट्रॉम्प नो 277 इलेक्टोरल वोटां हासिल हुई है ज़त के कमला हैरिस नो 226 इलेक्टोरल वोटां मिलिया डॉनल्ड ट्रॉम्प दोजीवार अमरीकादे राष्टरपती बनन जा रहे ने इस तो पहला ओँ 2016 तो 2020 तक अमरीकादे राष्टरपती रहे पिछली है चोणा मिच ओर जो बाइडन तो हार गए सन चोणा दुरान पहला क्यास राइया लाइया जा राइया सन के ए मुकाबला बहुत सक्त रहेगा अते फिर भी कमला हैरिस दे जितन दी उमीद बनी होई सी पर ट्रम्प दी इस जितने सारे गणत नो उल्टा दिता है इस दिनाल ही जेडी वैंस अमरीका दे अगले वाइस प्रेजिडेंट होंगे राष्टरपती चोणा हरन बाद कामला हैरिस अपने वोटरान दा तानवाद करन लई नहीं आई बलके उसने अपने एक साथी नो लोका दा तानवाद करन लई पेजिया जित मगरों ट्रम्प अपने समर्थ कामजकार पहुंचे आते उना नो संबोदित कीता ट्रम्प ने कहा के ए इतहास दा सबतों महान राजनितिक पाल है इस दोरान उना ने अमरीकी लोकाना तानवाद कीता ते कहा के मैंनो खुशी है के मैंनो एक वर फिर अमरीका दी सेवा करन दा मौका मिली है उना कहा के मैंनो तो हाड़े ते बड़ा मान है ट्रम्प वलों तानवाद करन मौके स्टेज ते पत्नी समेत उन्हादा पूरा परिवार हाजिर सी ट्रम्प तो बाद नमे बने उपरास्टरपती जेडी वैंस ने भी संकेप स्तनवादी पाशन देता उन्हां किहा कि ए जित अदूती अते इतिहास काई असी अमरीका दी बेतरी लई काम करांगे डौनल्ड ट्रम्प ने अपने समर्थ कानू संबोधन कर दे हुए किहा कि ए पाल इस देश नो फिर तो मजबूत करन विच मदद करनगे फ्लोरिडा दे वैस्ट पाम बीच कन्वेंशन सेंटर विच अपने संबोधन विच ट्रम्प ने कहा मैं हर रोज तुहाड़े लई लड़ांगा अते अमरीका लई सुनेरी युग लियामांगा फैसला कुन बढ़त दो बाद ट्रम्प ने फ्लोरिडा विच समर्थकानों कहा कि मैं तो हड़ा संताली माराश्ट पती हाँ जही सियासी जित पहला कदे ने देखी गई ट्रम्प ने अपने समर्थकाना तानवाद कर दिया इसनों अमरीकी लोका दी वड़ी जित दस्या दर असल 78 साला ट्रम्प नो फिलहाल 277 एलेक्टारल कॉलेज वोटा मिलन दा अनुमान है ट्रम्प ने कहा के असी अपने देश नू ठीक करन अते अपनी सरहदा नू सरक्षत करन लई काम करांगे असी आज इतिहास रचए है असी सब तों उधिति सियासी जित हासिल कीती है मैं अमरीकी लोकाना तानवाद करना चोना मैं तोहाडे अते तोहाडे परिवार लई हर सानाड लड़ांगा अमरीका दे पंजार राजान दिया पांसो आठती इलेक्टोरल वोटा लई गिंट्ती कीती गई राश्टरपदी चोना दे नाल लाल संसदी चोना विच भी ट्रम्प दी डिपब्लिकन पार्टी नूँ लेड हासिल होई इस जितनल आउन वाले समय विच अमरीका दियां बहुत सारी नीतियां में बदलाओ देखन नों मिलेगा जिना विच परमुक तौर ते विदेश नीती, इमिग्रेशन, गरब बाद अते देश दा अर्थ चारा शामिल है पारत दे हवाई अडियां ते सिख मुलाजमानों किरपान ना पैंडन दे हुकम देते गई ने सरकार दे इस फैसले नों लेके देश्विट विबाद खड़ा हो गया हाल ही बेच ब्यूरो आफ सिवल एविएशन ने हिदायता जारी की तियाने के हवाई अडियां दे काम करन वाले सारे सिख करमचार यानों सुरख्या कारना कार के किरपान नहीं पैनन देती जाबेगी एह हुकम सुरख्या प्रोटो कोल दी पालना नों यकीनी बनावन लाई जारी कीता गया है ओदर तक्त श्री दमदमा साहब दे जत्थेदार ग्यानी हरपरीज सिंग ने ऐस फैसले दी अलोचना कर देया एस नो तारमिक अजादी दी उलंगना करार देता है उन्हा किहा के किरपान सिख तरम विच पवित्तर चिन है ते ऐस नो पैनना तारमिक अधिकार है ग्यानी हरपरीज सिंग नुसार इस तो पहला मी अजहे हुकम जारी कीते जा चुके ने जेस नार सिख कौम दिया तारमिक पावना मानो थेस पाउंची सी उन्हा किहा के हवाबाजी अथारिटी वल्लों सिख नो ड्यूटी दोरान किरपान ना पैनना दा दिता गया हुकम गलत है दस दिये के पार्टी समिदान सिख नो अपने तारमिक चिन पैनना दी अजादी दिन दा है इस विच पांच ककार केस, कड़ा, कंगा, कच्छारा ते किरपान शामिलने और जहे हुकम पहला में सरकारी ते निजी अदार्या मेंच जारी कीते जा चुके ने जिस कारन सिख कौम मेंच रोज पैदा हुंद है इस हुकम नूस सिख जथे बंदियावलों ही नहीं समाज पार्टी पंजाब दे सुबाबादान जसुए सिंग गड़ी नू अनुशासन हींता दे दोश हेट पार्टी विचो कड़ देता गया है उना दी थां पार्टी दे सापका सुबा परदान दे सापका राजसभा मेंबर अवतार सिंग करीम पुरी नुँ नवा सुबा परदान बनाया गया है बसपा दे पंजाब मामला दे इंचार्ज रंदीर सिंग बैनी वाल वल्लों इस फैसली दे पुष्टी कीती गई के जस्वीर सिंग गड़ी नुँ पार्टी विचो कड़ देता गया ते उना दी थां अवतार सिंग करीम पुरी नुँ मोड़ पंजाब दी मोड़ उसारी सौंप दिती गई बसपा सूतरंगा कैना है के पार्टी सुप्रीम मुकुमारी मायावती उतर परदेश विच पांजवार मुख मंतुरी पणी सी बसपा दे बानी बाबू कांशी रामने वी उतर परदेश नु सबतो वद समा देता सी पंजाब दे अगू अवतार सिंग करीम पुरी नुँ वी उतर परदेश तो ही बसपा ने राज सबा विच पेजिया सी पार्टी ने जस्वीर सिंग गड़ी दे बियान नू अनू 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 बाहर दा रस्ता दिखा दिता है बस पा अगो बैनिवाल ने दस्या के बहुत सारी होर गलना दे खुला से जल्दी कीते जानगे सूबे पर विछ नौजवाना नू खेडा ना जोडन लई खेड़ा वतन पंजाब दिया करवाईया जा रही है ने इस दे तीजे सीजन तह तैलो दियाना दे गुरू नानक स्टेडियम विच मुकाबले करवाई गए गए इस दोरान चलंदर तो हिस्सा लैन आई अथलीट वरिंदर सिंग दी अचानक होई मौत ने स्टेडियम विच पर्थूपा दिते होन उस अथलीट दी मौत दी वीडियो भी सामने आ गई है जिस विच ओ अचानक खेठा डिकदा नजर आ रहे है दर असल किसे वलों स्टेडियम विच हो रहे हैं खेड़ा दी वीडियो बनाई जा रही सी इस दोरान जदो उस दा कैमरा वरिंदर सिंग वल गया था ओपने दोस्नाल फोन ते गाल का रहा सी वीडियो विच साफ देख्या जा सकता है कि उस विले वी फोन उस दे हाथ विच ही फड़ा होया सी इस दोरान उग कुर्सी वाल नो मुड़ता है पर अचानक अगए नो टिक जानदा है वरिंदर दा मुँ अगे पए मेज उते वजदा है ते ओ जमीन उते डिक जानदा है उस दे साथी अठलीट दे होर हाजरीन उस विले वरिंदर दी मदद लई ओस वाल दोर देने जानकरी मताबिक वरिंदर सिंग दी उमर चुरंजा साल दे करीब सी ओ खेड वतन पंजाब निया सीजन तेन विच हिस्सा लेंड लई जलंदर तो लोदियाना दे गुरू नानक स्टेडियम विच गया सी उसने हार्ट अटेक तो कुछ दिर पहला ही लॉंग जांप विच हिस्सा लेा सी ते होर खेड मुकाबले विखन लई रुक्या होया सी इस दोदान अचानव उसनों दिल दा दोरा पै गया ते उस दी मौत हो गई सल्मान खान नो मंगलवार स्वेरे फेट नो लॉरेंस दे नादे तमकी मिली है मुंबाई कंट्रोल रूमेच मिले संदेश विच कहा गया कि जेकर सल्मान खान बिशनोई पाई चारे दे मंदर चाहके काले हिरंदे शिकार लई मौफी नहीं मंगदा ता पांच करोडे रुपए नहीं देंदा ता उस दी चाहन जा सकती है हलाके मीडिया रिपोर्टा मताबिक तमकी देन वाले दोशी नो पुलिस ने करनाटक तो करफ़तार कर लिया उस दा नाव विक्रम है पुलिस मामले दी जांच लई मुल्जम नो मुंबई लेके आवे की खडूर साब तो संसद मेंबर अमरित पाल सिंग आते उस दे साथिया ते राश्टरी सुरक्या कानून एन एस ए लाउन आते इस नो वदा के नजर बंदी दी मियाद वदाउन लाई दाएर पर्टेशन ते सुनवाई कर देया पंजाब आते हर्याना हाई कोट ने अमरित पाल अते उस दे साथिया ते दूजी वार एन एस ए लाउन दा रिकॉर्ड पंजाब सरकार तो तलब कर ले है उक्त हुकम दी पुष्टी नाल सबंदत रिकॉर्ड दी के इंदर नो सौंपन दा हुकम दिता गया मंगल वार नो जदो इना सारे मामले आते सुनवाई शुरू होई ता हाई कोट ने पंजाब सरकार तो पुछिया कि इना सारे आते नमें सिर्यों एन एस एस किस अधार ते लाया गया है सरकारी वकील ने किया कि उक्त रिकॉर्ड अज उन्ना कोड नहीं है जिस कारण अदालत ने पंजाब सरकार नो ए रिकॉर्ड अगली सुनवाई दुरान पेश करन दे हुकम दिते ने सुप्रीम कोट ने साथ दो दे बावमत वाड़े फैसले विच अज साफ कार देता के राज सरकार नो समिदान तहत सांजे हितना दे नाम हेट वांडलाई निजी मालकी वाले सारे वसीलियां उते कबजा करन दा कोई अधिकार नहीं है सरवाच अदालत ने कहा के निजी संपत्ती पाइचारक वसीला नहीं है चीफ जस्टिस डिवाई चंदर चूरदी अगवाई वाले नो जजज़ादे बैंच ने हाला के कहा के राज कुछ की सामेच निजी संपत्ती ते दावा पेश कर सकते ने सीजे आई वलों सुनाए बाउमत वाड़े फैसले विच जस्टिस कृष्णा आई यार दे उस पिछले फैसले नो रद कर देता गया जिस विच कहा गया सी के सूबा सरकारा समयदान दी तारा उनतारी भी तहत निजी माल की वाड़े सारे सरुताते कबजा कर सकती आने चीफ जस्टिस ने अपने अधे बेंच विचले छे होर जज्जा जस्टिस रिशी केश रॉय जस्टिस जे बी पार्दी वाला जस्टिस मनोज मिश्रा जस्टिस राजेश बिंदर जस्टिस सतीश चंदर शर्मा जस्टिस अगस्टीन मस्री लई एक सोतरानुए सफ्यांदा लिखिया जिसने इस विवाद पूरंते पैचीदा करनोनी सवाल दा नबेडा की था कि की निजी जायदाता नू उतारा उन्तारी भी तहट पाई चारक पदार थक वसीला मन्या जा सकता है जा नहीं अधिकारिया वल्लों लोग हित विच वंडन लाई अपने कब्दे विच ले ले जा सकता है जा नहीं बैंच विट शामल जस्टिस बीवी नागरतना ने सीजी आई वल्लों लिके बाउमत वाड़े फैसले नाल अन्शक जदों के जस्टिस सुदान शुरू तूलिया ने फैसले विचारे सारे पहलों नाल असेमती जटाई बाउ गिंटती वाले फैसले वाल जजजाने जस्टिस क्रिशना आयर वल्लों 1978 दे रंगानाथ रेड़ी केस विच रखे दृष्टी कोर्णल असेमती जटाई इस फैसले दा संपती ते वसीलिया ने वांट नो असर अंदास कर दे कानून आते खास करके महाराश्टर विच वड़ा असर पाएगा जिते पुरानी आइमार थां सुरुख्या लई वड़ा खत्राने ते एन्ना दी बहाली वड़ा मसला है सुपरीम कोर्ट ने 1素 80 दे मिनर्वा मिल्स केस विच बढाई मी सोध विचालिया दो विवस्ता वांँ जो किसे भी सभदाने क सोध नो किसे भी अदार्थे किसे भी अदालत विच चिंवती देन तो रोक दी सी और जिस विच विक्तिया ने बनियादी हकादी थां स्यासत निर्देशक से दानतारों तरजी दिती गई है उसनों गैर सम्विदाने करार देता सी सुप्रीम कोट ने केस दी सुनवाई दुरान 16 पर्टिशना दे सुनवाई की ती जिस वेच मंबई अधारित प्रापटी ओनर्स एसस्येशन वलों दायर मुक पर्टिशन भी शामिल सी पी ओए ने महराश्टर हाउसिंग ते एरिया डिवल्पमेंट अथॉर्टी एक्ट दे चैप्टर 8 ए दे चनौती दिती है ए चैप्टर 1986 सी वेच शामिल कीता गया जिस तहद सूबा सरकारा अजेही किसे भी एमारत अते जमीन जिस ते ओ उसारियां गया होए उत्ते कबजा कर सकती है जिस 77 प्रतिशत कावजकारा ने बहाली दे उदेश अलई अजेही बिंटी कीती है साओधी अरब दा ना सुन दिया ही सब तो पहले दिमाग विच ख्याल रेत अते रेगिस्तान दाउंद है पर साओधी अरब तो जो ताजा दुरेश सामने आया उस विच ए रेगिस्तान पर फीली जगा विच बदल गया है अते हर पास ये बिर प्रफ दे चादर विची होई है देश दे अलई जौफ रेगिस्तान विच पारी बिर फ़बारी होई है जो इस खेतर दे अतिहास विच पहली बार होई है रेत दियां वादियां विच ए नजारा देखे एंज लगदा जिमें इस साओधी अरब नहीं सगो एंटार्टिका दा कोई इलाक है इस बरफबारी अते मोलेतार मी करन पूरे इलाके विच ठंड दा परबाव वद गिया है साओधी प्रेस एजनसी अनुसार साओधी अरब विच वापरी एकटना मौसम माहरा नो हैरान कर रही है अल जौफ दे कुछ हिस्से पिछले बुदवार नो मौलेतार मी अते गड़े मारी नल पर बावित होई सन इस तो बाद उत्री सरहद रियाद अते मक्का के तर विच भी मी पया ताबुक अते अल बहा न इलाके वी मौसम विच इस तबदीली नल पर बावित होई इस तो बाद सोवार नो अल जौफ दे पहाड़ी इलाके विच बर्फ बारी होई इते पही बर्फ दिया तस्वीराने सोशल मीडिया ते लोका न त्यान अपने वाल खिच जे है जमू कश्मीर विदान सबादे तीजे दिन उप मुख मंतरी सुरिंदर चौधरी वलनो तारा 370 दी बहाली लई मता पेश करंदो बाद हंगामा होया जिसनो विदान सबादे बाव बाव मतनल पास कर दटा गया इसका दमदा विरोदी तीर दे नेता सुनील शर्मा ने सक्ट विरोद कीता अते सरकार दे इस कदम ते सवाल उठांदे होया किया कि जदो उपर आजपाल दे पाशन ते चर्चादा कम सी ता ए परस्ताव की में पेश कीता गया विदान सबादी बैठक शुरू होन तो तुरंत बाद उपर मुख मंतरी सुरिंदर चौधरी ने सरकार दी तरफों परस्ताव पेश कीता एस परस्ताव विच लख्या गया सी के ए असेंबली जम्मू कश्मीर दे लोकां दी पचान सब्याचार अते अधिकारां दी राखी करन वाली विशेश अते सविदाने गरंटियां दी महतता दी पुष्टी कर दी है अते इस नू एक पास्टल हटाउन ते चिंता परगड कर मते विच अगे किहा गया कि एस अधन पारत सरकार नो विशेश दर्जे दी बहाली सविदाने गरंटियां दी बहाली लई जम्मू कश्मीर दे चुणे होई नुमाइन दी अनाल काल बाद शुरू करन अते अन्ना मेवस्थामा नो बहाल करन लई एक सविदाने विदी त्य चार करन दी मांग कर दे ये भी पढ़िया गया कि एस गालते जोर दिन दी है कि बहाली दी कोई भी प्रधिकरिया राश्टरी एक ता अते जम्मू कश्मीर दे लोकानियां जायज इच्छामा दोवान दी रख्या करनी चाहिए इस प्रस्ताब्द समर्थन सीनियर एंसी ने कीता इस कदम दी पाचपानेता अते वरूदी तिर दे निता सुनील सरमा अते होर पाचपानेता माने तिकी ऐलोशना कीती जिनन ने कामकाज वीचे तबदील दी सवाल उठाए उनना कहां के जब एक कम L जी जे कर A पते ते चर्चा बारे C दा सोशन किस बारे है हाई कोट ने इस मामले दी जांच विजिलेंस नो सौंप दे हुए रिकार्ड सील करन दे पटीशनर नो सुरख्यादा हुकम देता है पटीशन दाखिल कर दे हुए फरीद कोट वासी कुलदीप सिंग अटवाल ने दस्या के सितंबर विच खेड़ा वतन पंजाब खेड जैंपियंशिप करवाई कैसी फरीद कोट विच सितंबर महीने करवाईया खेड़ा वतन पंजाब दिया प्रोग्राम विच मुकाबले बाजान दे गिंटी विच हुएर फेर करके लखान दा को टाड़ा करंदा दोशलों दे हुए सी बी आई जांच दी मंग नू लेके हाई कोट विच पटीशन दाखिल कीती गई है हाई कोट ने इस मामले दी जांच विजिलेंस नू सौप दे हुए रिकॉर्ड सील करंदे पटीशन नू सुर्ख्या दा हुकम दिता है पटीशन दाखिल कर दे हुए फ्रीद कोट वासी कुल्दीप सिंग अटवाल ने दस्या के सितंबर विच खेडां वतन पंजाब खेड जैंपियंशिप करवाई गई सी एस चैंपियंशिप दे उद्गाटनी ते समापती समागम विच लग बग ब्यारी लग रुपे दा खर्च आया सी इस विच पोजन दा इंतजाम वी सी सरकारी पैसे दा गवन की ता जार है सुप्रीम कोट ने ड्राइविंग लाइसेंस नो लेके वड़ा फैसला सुनाओं दे हुए लाइट मोटर वाइकल लाइसेंस तारकानू 75 सो किलो तक पारवाडियां गडियां चलाओं दी मन्जूरी दे देती है बुद्वार नो सुनवाई दुरान कोट ने कहा कि अजेहा कोई डाटा नहीं है जो हादसियां मचे यकीन नहीं पार दे ट्रांसकोर्ट वीकल दे शामिल होन अधे ड्राइवर ना दे निमा अनुसार उनननू चलाओं लाइए अधिकारितना होन ते कलेम खारज कर रही सी 18 जुलाई 2023 सुप्रीम कोट नो सविधान नक बेंच ने इस कनोनी सवादनाल जुडियां चेतर पटिशना दे सुनवाई शुरू किती सी पर मुक पटिशन बजाज अलाइस जनरल बीमा कंपनी लिम्टेड वलों दाखिल किती गई सी 3500 किलो तो काट पारवाड़े वीकल चलाउन लाई LMV लाइसेंस वाले ट्राइवर नो मोटर वीकल एक्ट दी तारा दस दो ई दे अदीन वक्त तो अथार्टी दी लोड नहीं है लाइसेंसिंग लाई LMV लाई ट्रांसपोर्ट वीकल वक्त कैटेगरी नहीं है दोहां धरम्यान एक ओवर लैप है हलाके स्पेशल परमिशन दी लोड ई कार्ट ई रिक्षा अते खतरनाक समान लजाउन वाले वीकल ते लागु हुन दी है मोटर वीकल एक्ट दी तारा तिन एकदा दूजा हिस्ता जो ट्रांसपोर्ट वीकल चलाउन लाई स्पेशल अथार्टी दी लोड दे जोड दिन दा मोटर वहन एक्ट दी तारा दो एक्की विच दिती गई LMV दी परिबाशा दी जगा नहीं लेंदा ट्रांसपोर्ट वेकल चलाऊन लाई मोटर वेकल अक्ट अठे मोटर वीकल रूद्स रोच देटे गई माप तढ़ थन सिर्फ उन्ना लोग कादे लागू होनगे जो पजत्र सो किलो तो वदपार वाले ट्रांसपोर्ट वीकल याने माल वाहक, पैसंजर वाहक, पारी माल वाहक, अतियात्री वहन चलाउना चाहूं देने दर असल ए सवाल ओदों उठे है, जदो 2017 मेंच मुकंद देवगंड बनाम औरियंटल बीमा कंपनी लिमिटेड मामले विच सुप्रीम कोट दी तेन जज़ानी बेंच ने ए फैसला सुनाया सी ओदो कोट ने कहा सी, अज़े है ट्रांस्पोर्ट वहिकल जिनादा कुल पार पज़ात्र सो किलोगराम तो वाद नहीं है, उननों एल-एम-वी याने लाइट मोटर वीकल दी परिबाच्छा दो बार नहीं कर सकते दिवाली तो बाद पर दूशन ता लेवल एक वार फिर खतरनाक पदर ते पहुँच गया है, सवेरा ते शामनों स्मोक दी लहर फैल रही है, जिस कारण सादे रोकियां दी या मुश्किलां वद रही हैं, सरकारिया ते निजी हस्पताला मेच अख़ां सादे फेफड़ां इंडेक्स, एक्यू, आई, जीरो तो पंजादे विचकार होना चाहिद है, पर संगरूर ते बर्नारा विच ए पदर खतर दे निशान तो पार हो चुक है, अगले दिनाविच हालात होर भी खराब हो सकते ने, लहाज़ा लोकान उसाफदन रेंड दी सला दिती जा रही है, क्योंके वद्दा पर्दूशन सहत लेंगंबीर खतरा बन सकता है, पर्दूशन वद्दा एक वद्दा कारण चोने दी कटाई भी है, यसनाल पहला ही साधे रोगियां दी गिनती वदी है, दिवाली तो बाद पटाकियां तो निकलन वाले तुएं ने हालात होर भी विगा हो रही है, पारत सरकार ने हवाई यात्रियां ले एक नमा ऐलान कीता, हुन हवाई जहाज बेच सफर कर दे समय, यात्रियां नो जहाज दे तिन हजार मीटर लगपक, दस हजार फुट दी उचाई दे पाउंच चंड दो बाद, इंटरनेट दी वर्तो करन दी अजाज़त जावेगी, इस सबंदी के अंदर सरकार ने फ्लाइट एंड मैरी टाइम कनेक्टिविटी एक्ट तहद नमा नौटिफिकेशन जारी किता है, जिस तहद ए नियम सारियां उड़ाना दिल लागू होएगा, इस तो पहला दो हजार अठारा मिच सरकार ने ए नियम लागू की किता है कि इस उचाहिते पॉंचन तो बाद वाइफाई रहें, इंटरनेट सेवा ओदों ही शुरू कीते जावेगी, जो जहाज विच इलेक्टरॉनिक उपकरना दी वर्तों करन दी इजाज़त होएगी, इस दा मतलब है कि तिन हजार मीटर दी उचाहिते पॉंचन तो बा जहाज स्टेर्ट स्पीड दे होएगा, यानि जहाज हवा विच असानी नर उड़ रहा है, इस दे नाली टेक आफ जा लैंडिंग दुरान वाइफाई बंद रहेगा, एक अदम जहाज दी सुरुक्यान उत्यान विच रखते होए चुक्या गया है, ता जो टेक आफ अफ किसे भी तरह दी तकनिकी समस्या तो बचया जा सके, नहीं नीदी दे तहत यातरी हुन उड़ान दुरान अपने स्मार्ट फोन, लैप टाप, टैबलेट अते होर, इलेक्ट्रोनिक उपकरना दी वर्तों कर सकंगे, पर अजहाज उस समय ही संबभ होएगा, जो जहाज ते न पहुंच गया हुए, इस नमें नियम दे लागू होना लियातरियानों लम्या उड़ाना दुरान इंटरनेट दी सहूलत दा लाब मिलेगा, एक वड़ी रहत हुएगी, खास और से कारोबारी यातरामा दे जानवाले लोकां लगी, जो फ्लाइट दुरान अपना काम जारी रखना चाओं देने, इस तो इलावा ए उनना यातरियान लईवी फाइदे मन्द होएगा, जो फ्लाइट दुरान सोशल मीडिया ते सरगर्म रहना चाओं देने, जहां फिल्मा आते शो दिखना चाओं देने, ए विशेशता लम्या अंतराश्टी उड़ाना दे यातरिया लई विशेशता औरते आकर शिक होएगी, जिते ओ पूरा समय इंटरनेट दी वर्तों कर सकते ने, हलाकि ए विशेशता एरलाइना दे निर बर करेगी, कि ओ किन्नी जल्दी अपने जहाजा में वाई फाई से वावा शुरू कर सकते ने, एसन आज दिया मुख मुख खबरा होर अपडेट से लिवेख देर वो पंजाब में यूसा टीवी सास्रेयकाल